Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं और वो मुझसे पूछ रहे हैं कि सर मैं एक यूट्यूबर हूं और यूट्यूब पर रेगुलर वीडियो Upload करता हूं और मेरी वीडियोस के ऊपर Views भी ठीक ठाक आ रहे हैं, लेकिन सर अगर मैं किसी कारणवश अपनी रेगुलर वीडियोस Upload ना कर पाऊँ और मैं महीने में या हफ्ते में, 10 दिन में, 15 दिन में या फिर 2-4 दिन छोड़ के, मतलब गैप करके अपनी वीडियो को Upload करूं, महीने में करूं या 2 महीने में करूं, तो क्या उस वीडियो पे मेरी Views आएंगे? यूट्यूब मेरी उस वीडियो को बूस्ट करेगा? मतलब उस वीडियो पे जितने मेरी रेगुलर वीडियोस पे Views मिलते थे उतने ही मुझे क्या गैप करने के बाद डालने पर भी मिलेंगे? तो ये सारे कन्फ्यूज़न आप सब क्रिएटर्स को भी होंगे जो यूट्यूब पर वीडियोस बनाते हैं, बड़ा क्रिएटर हो चाहे छोटा क्रिएटर हो, सबके मन में ये सवाल ज़रूर रहता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपकी इस प्रॉब्लम का, इस कन्फ्यूज़न को दूर करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप भी किसी कारणवश अपनी यूट्यूब वीडियोस को गैप दे के Upload करेंगे, मतलब महीने में, 10 दिन में, 15 दिन में Upload करेंगे, तो क्या यूट्यूब आपकी वीडियो को बूस्ट करेगा, उस पर उतने ही Views आएंगे या नहीं? सारा सोल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक क्रिएटर हैं और यूट्यूब पर आपका यूट्यूब चैनल है और आप उस पर रेगुलर वीडियोस Upload कर रहे हैं और रेगुलर वीडियोस Upload करते हुए आपको मान लीजिए आप साथ में जॉब भी कर रहे हैं, तो पार्ट टाइम जॉब भी कर रहे हैं और जिस वजह से आप रेगुलर वीडियोस अब Upload नहीं कर पा रहे, आप महीने में या हफ्ते में एक वीडियो डालते हैं या 15 दिन में एक वीडियो डालते हैं, जिससे आपको ये कन्फ्यूज़न रहता है कि क्या मेरी उत वीडियो पर उतने ही Views आएंगे या नहीं आएंगे, यूट्यूब मेरी वीडियो को क्या डाउन तो नहीं कर देगा, उस पर बूस्ट करेगा या नहीं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब आप रेगुलर वीडियोस Upload करते हैं तो आपको अपनी वीडियो पे यूट्यूब जो है आपकी वीडियो को बूस्ट करता है और आपकी वीडियो पे Views आते हैं। लेकिन आप जब महीने में, हफ्ते में, 10 दिन में अपनी वीडियो को डालते हैं तब भी यूट्यूब आपकी वीडियो को उसी तरीके से बूस्ट करता है जैसे वो आपकी रेगुलर डालने वाली वीडियोस को बूस्ट करता है। उसमें कोई भी चेंज नहीं होता, बस चेंज होता है आपकी ऑडियंस में, आपके Views में फ़र्क पड़ता है। आपके Views जो पहले रेगुलर डालने से 500 या 1000 आ रहे थे, वो अब इरेगुलर डालने से आपकी जो वीडियो के Views हैं वो कम हो जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आप अपनी वीडियो को गैप दे के Upload करते हैं, मतलब 10 दिन में, 15 दिन में वीडियो को Upload करते हैं, तो आपकी जो ऑडियंस है वो रेगुलर आपके साथ टच में थी पहले, लेकिन आपने 10 दिन का गैप दे दिया तो उसे जो आप टॉपिक्स उसे चाहिए वो अब वो दूसरे क्रिएटर्स के देखने शुरू कर देते हैं। मतलब आपकी जो ऑडियंस है वो दूसरे क्रिएटर्स के पास चली जाती है और जब आप अपनी वीडियो डालते हैं तो उनमें से ही कुछ ऑडियंस आपके पास वापस आ जाती है और कुछ नहीं आती, जिसकी वजह से आपके Views कम आते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका यही एक बड़ा नुकसान है कि अगर आप गैप दे के रेगुलर वीडियो नहीं डालेंगे, गैप दे के महीने में पंद्रह दिन में एक वीडियो डालेंगे तो आपके Views जो हैं वो कम हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको अच्छे से क्लियर करके बता दिया है। अगर आपको फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.